जय हिंद दोस्तों, सबसे पहले एरोप्लेन का आविष्कार किसने और कब किया था? अगर आपसे ये सवाल पूछा जाए तो आप में से बहुत से लोगों का जवाब होगा Wrights brother Oliver and Wilbur ने इन 1903 में। लेकिन आप सबको ये जानकर हैरानी होगी कि Bharat के एक ड्राइंग टीचर शिवकर तालमड़े ने साल 1895 में ही हवाई जहाज़ बनाकर उड़ाया था। तालमड़े जी ने अपने जहाज़ का नाम मारुत सखा रखा था। उन्होंने 1895 में ही बम्बे की चौपाटी समुद्र तट पर इसे उड़ाया था। उस समय Bharat पर ईस्ट इंडिया कंपनी का कब्जा था। जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने Bharat छोड़ा, तब वे तालमड़े जी के सारे दस्तावेज़ अपने देश ले गए और हमारे पास इसके कोई ऐतिहासिक दस्तावेज़ न होने के कारण पहला हवाई जहाज़ बनाने का श्रेय Bharat को नहीं मिला। आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे ही आविष्कारों के बारे में जानेंगे जिनका आविष्कार Bharat में हुआ, लेकिन हमारे पास कोई ऐतिहासिक दस्तावेज़ ना होने के कारण इसका श्रेय हमारे पास नहीं है। आजकल जो हमें स्कूलों में सिखाया जाता है, उसके अनुसार इंग्लिश केमिस्ट और फिजिशियन जॉन डाल्टन, जिनका जन्म एटीन सेंचुरी के अंत में हुआ, जिन्हें कि मॉडर्न साइंस में एटॉमिक थ्योरी के आविष्कारक का श्रेय दिया जाता है। वास्तव में ईसा मसीह के जन्म से लगभग 300 साल पहले या जॉन डाल्टन के द्वारा साइंटिफिक अचीवमेंट को हासिल करने से 2500 साल पहले ही एक भारतीय ऋषि के द्वारा इसे तैयार कर लिया गया था। आचार्य कणाद, जिन्होंने जॉन डाल्टन की खोज से 2500 साल पहले ही परमाणु का सिद्धांत तैयार किया था। आचार्य कणाद वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने सबसे पहले एटम और मॉलिक्यूल के बारे में बताया था। आचार्य कणाद एक महान भारतीय वैज्ञानिक, फिलोसफर और ऋषि थे, जिन्होंने भारतीय फिलोसफी के विशेषीकरण स्कूल की स्थापना की थी, जो कि एंशियंट फिलोसफी का प्रतीक है। उन्होंने अपने परमाणु के शोध के ऊपर एक पुस्तक लिखी थी और वे फादर ऑफ़ एटॉमिक थ्योरी के रूप में प्रसिद्ध हुए। आचार्य कणाद ने एटम को एक इंडिविजुअल पार्टिकल कहा। ये सिद्धांत उनके दिमाग में तब आया जब वे चावल से भरे हाथ को लेकर चल रहे थे। उन्होंने चावल के एक दाने को तोड़ा। उन्होंने देखा कि सबसे छोटे कण को आगे और विभाजित नहीं किया जा सकता। उस कण जिसे आगे विभाजित नहीं किया जा सकता, उन्होंने उसे परमाणु का नाम दिया, यानी कि एटम। उन्होंने यह भी कहा कि एटम दो अवस्थाओं में मौजूद होता है, state of atom and absolute rest. आज भी उनके सिद्धांतों को अन्य सिद्धांतों की तुलना में बेहतर माना जाता है। हम में से बहुत से कम लोग ये जानते होंगे कि गुरुत्वाकर्षण बल की खोज सबसे पहले करने वाले व्यक्ति भास्कराचार्य थे। हमें आमतौर पर यही बताया और सिखाया गया है कि first law of gravity sir Isaac Newton के द्वारा खोजा गया, लेकिन वास्तव में लॉ ऑफ़ ग्रेविटी के बारे में सबसे पहले बताने वाले व्यक्ति भास्कराचार्य थे, जिन्होंने ग्यारहवीं शताब्दी में सूर्य सिद्धांत नामक अपनी एक पुस्तक में बताया था। भास्कराचार्य बारहवीं शताब्दी के सबसे प्रमुख गणितज्ञों में से एक थे। उन्होंने अपनी पुस्तक के एक श्लोक में उल्लेख किया था कि पृथ्वी जो आकार में गोलाकार है, किसी धारणात्मक शक्ति के कारण सेंटर में खड़ी है या केंद्र में है जो पृथ्वी को गिरने से रोकती है। अर्थात इसमें उन्होंने जिस धारणात्मक शक्ति के बारे में बताया है, वे गुरुत्वाकर्षण बल है। दूसरे श्लोक में उन्होंने बताया है कि ज़मीन पर गिरने वाली प्रत्येक वस्तु पृथ्वी के आकर्षण बल के कारण गिरती है। ये सब उन्होंने अपनी पुस्तक में वर्ष 1150 ईस्वी में लिखा था। ऐसे बहुत से आविष्कार हैं जो Bharat में किए गए हैं, लेकिन इतिहास में कभी छपे नहीं। लेकिन आज भी न्यूटन के लॉ ही कायम है, क्योंकि उन्होंने ग्रेविटी के बारे में अधिक जानकारी दी थी।